नवश्कार आज तक 24 न्यूज में आपका स्वागत है आपके साथ में हूँ आरती गेलोत आईए बढ़ते हैं खबरों क्यों गौरपपुर के बास गाउं शेत्र के ग्राम परदान खुश्बू यादव ने चुनाव जीत के पूरे ग्राम परदान के लोगों को मिठाए का वित्रन किया साथ ही सभी ग्राम वास्यों का आशिरवाद लिया और उन्हें कहा कि जिस तरह से जनता ने हमको ग्राम प्रदान बनाया है मैं उनकी उमीदों पर खरी उतनी की पुरी कोशिश करूंगे बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद देना चाहती हूँ और मैं ये बोलना चाहती हूँ कि उन्होंने जिस उमीद और जिस विश्वाद से मुझे जिताया है मैं उनकी सभी उमीदों और विश्वाद पे खड़ी उतरूंगी और उनका सिच्छा दिछा पे भी पूरा-पू अपने सभी ग्राम वार्सियों को आप ग्राम सभा कटवर को क्या संदेश देना चाहते हैं पहले तो मैं अपने ग्राम सभा के लिए क्याना मैं ग्राम सभा कटवर मौजारी और कटवर सब्समानी जनता को धन्यवाद देना चाहता हूं कि जो हमको अपना विश्वास किये उनको भारी मतों से विजयी बनाएं उनके लिए धन्य बाद और दूसरा यह बात है कि जो हमारे गराम सभा में जो काम नहीं हुआ है को काम करके हम तिखाएंगे और ऐसा काम करेंगे कि जो परधान जो 25 साल हुआ जो नहीं कर पाया उसके लिए हैसे हम काम कर देंगे कि कभी ह दूसरी बात यह हो गया कि जो बुर्जूर के जो भी धुआ जो आपके जो चैनल के माध्यम से हमको जो आप लोग इंटर्व्यू ले रहे हैं मैं यहीं करना चाहता हूं कि सभी जनता को कोई दिक्कत नहीं होगा और एदम विश्वास से काम होगा एदम कोई पच पाच कोई विपच नहीं कोई पच पाच नहीं दम साथ सुत्रा काम साथ सुत्रा काम होगा एदम हमारा वादा है गोरगपूर से अनिल कुमार विश्व कर्मा की रिपोर्ट फिलाल खबरों में इतना ही आगे की और खबरों को जानने के लिए आप देखते रहे आज 24 News.